उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ एक, परिवार और पड़ोस, भाग तीन, एक से नौ तक की संख्याएँ पहचानना, पढ़ना और लिखना। पृष्ठ सोलह, गिनिए और संख्या पहचानिए। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र एक नाव का है। उसके सामने अंक में एक लिखा है और उसके नीचे शब्द में एक नाव लिखा है। दूसरा चित्र दो पैरों में दो पायल का है। उसके सामने अंक में दो लिखा है और शब्द में दो पायल लिखा है। तीसरा चित्र तीन बेलन का है। उसके सामने अंक में तीन लिखा है और शब्द में तीन बेलन लिखा है। चौथा चित्र चार आम का है। उसके सामने अंक में चार और शब्द में चार आम लिखा है। पांचवां चित्र पाँच घरों का है और इसके सामने अंक में पाँच और शब्द में पाँच घर लिखा है। पृष्ठ सत्रह। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में छह सारस हैं। उसके सामने अंक में छह और शब्द में छह सारस लिखा है। अगले चित्र में सात मटके हैं। यहाँ पर अंक में सात और शब्द में सात मटके लिखा है। अगले चित्र में आठ नल दिए गए हैं। इसके सामने अंक में आठ और शब्दों में आठ नल लिखा है। इसके सामने अंक में आठ और शब्द में आठ नल लिखा है और अंतिम चित्र में नौ अनार दिखाए गए हैं। इसके सामने अंक में नौ और शब्द में नौ अनार लिखा है। शिक्षक निर्देश। ये कोशिश करें कि सहभागी चित्रों में दिखाई गई चीज़ों को गिनें एवं दिखाई गई संख्या को पहचानें। सहभागियों को अपने आसपास मौजूद चीज़ों को भी गिनने का अवसर दें, जैसे कमरे में कितने व्यक्ति हैं। पृष्ठ 18 घेरा बनाकर दी गई संख्या जितना समूह बनाइए। यहाँ पर दाहिनी तरफ़ अंकों और शब्दों में संख्या लिखी है और दाईं तरफ़ दो चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र, यहाँ पर बाईं तरफ़ अंक में चार और शब्द में चार आम लिखा है और इसके सामने सात आमों का चित्र है। अब आपने चार आमों को एक, अब आपको चार आमों को एक घेरा बनाकर उनमें दिखाना है। दूसरे चित्र में नौ नल दिखाए गए हैं। यहाँ पर बाईं तरफ़ अंक में सात और शब्द में सात नल लिखा है। अब आपको दिए गए चित्र में सात नल को एक घेरे में दिखाना है। शिक्षक निर्देश, सहभागियों को प्रोत्साहित करें कि वो संख्या को पहचान कर बोलें और उतनी वस्तुएँ गिनकर उस पर घेरा लगाएँ। पृष्ठ 19 वस्तुओं के समूह को संख्या से मिलाइए। इस पृष्ठ पर एक से नौ तक की संख्याएँ अंकों और शब्दों में लिखी गई हैं। पृष्ठ के बाईं तरफ़ एक से पाँच तक की संख्याओं को अंकों में और शब्दों में लिखा गया है और दाहिनी तरफ़ छह से नौ तक की संख्याओं को अंकों और शब्दों में दिखाया गया है। और बीच में नौ गोलों के अंदर कुछ आकृतियों को दिखाया गया है। ये आकृतियाँ एक से नौ तक की हैं। अब आपको इन आकृतियों की संख्या के साथ उचित संख्या का मिलान करना है। जैसे यहाँ पर एक संख्या को घेरे में दी गई आकृतियों से मिलाकर दिखाया गया है। जैसे अंक चार, शब्दों में चार और इसका मिलान किया गया घेरे में दी गई चार पक्षियों की आकृतियों से। शिक्षक निर्देश, ये कोशिश करें कि सहभागी प्रत्येक समूह में दिखाई गई वस्तुओं को गिनकर लिखी गई संख्या से मिलान करें। पृष्ठ 20 मोबाइल में कौन सा अंक कहाँ? यहाँ पर एक मोबाइल का चित्र है। यहाँ पर मोबाइल में एक से नौ तक की संख्याओं के अंक अंकित हैं और इन्हें उचित रूप से मिलाया गया है।
अपना या अपने किसी परिचित का मोबाइल नंबर लिखिए। रिक्त स्थान। अब यहाँ पर आपने दिए गए रिक्त स्थान में अपने किसी परिचित का मोबाइल नंबर लिखना है। इस मोबाइल नंबर में कौन सा अंक एक से ज़्यादा बार दबाएँगे? रिक्त स्थान। अब आपने उस अंक को यहाँ लिखना है जिसे आप एक से अधिक बार दबाएँगे। गिनती बोलिए और लिखिए। यहाँ पर एक से नौ तक की गिनती लिखी हुई है। बाईं तरफ़ एक से पाँच तक के अंक, बाईं तरफ़ एक से पाँच तक के अंक और दाहिनी तरफ़ छह से नौ तक के अंकों को लिखा हुआ है। साथ ही हर अंक के सामने बिंदु से उस अंक को दर्शाया गया है। अब आपको दी गई गिनती को बोलना है और उसे लिखना भी है। जैसे बिंदुओं से एक की आकृति को बनाना है और उसके सामने दिए गए रिक्त स्थान में उसी संख्या को लिखना है। अब आप इसी क्रम से एक से नौ तक की संख्याओं को लिखेंगे और उसे बोलेंगे। शिक्षक निर्देश, मोबाइल में दिए गए अंकों को लिखने का अभ्यास करवाएँ। ये कोशिश करें कि सहभागी इन अंकों को पहले बिंदु युक्त रेखा की मदद से और फिर स्वयं से बोलें और लिखें। जिन सहभागियों को अधिक अभ्यास की ज़रूरत हो, उन्हें बार-बार अभ्यास का अवसर दें। ये कोशिश करें कि सहभागी मोबाइल के कीपैड पर लिखी हुई संख्याओं का पैटर्न पहचानें और उसके आधार पर संख्याओं एक से नौ तक को लिखें। पृष्ठ 21 राजा का परिवार बैलगाड़ी से जा रहा है। देखिए, गिनिए और लिखिए। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें राजा के परिवार को बैलगाड़ी पर जाते हुए दिखाया गया है। अब आपको इस चित्र को देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। गाड़ी में कुल कितने व्यक्ति हैं? रिक्त स्थान। गाड़ी में कितने पुरुष हैं? रिक्त स्थान। गाड़ी में कितनी महिलाएँ हैं? रिक्त स्थान। टोकरी में कितने तरबूज हैं? रिक्त स्थान। गाड़ी में कितने पहिए हैं? रिक्त स्थान। गाड़ी में कितनी लालटेन हैं? रिक्त स्थान। अब आपको दिए गए चित्र को ध्यान से देखकर इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। शिक्षक निर्देश। सहभागियों से वस्तुओं को गिनकर सही संख्या लिखने का अभ्यास करवाएँ। संख्या पढ़ने और लिखने में सहभागियों की मदद करें। आप चाहें तो आसपास मौजूद चीजों की गिनती भी करवा सकते हैं।